सभी दोस्तों का welcome एक नई वीडियो में। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं कुछ प्लांटों पे जो इस समय आपको नर्सरियों पे बहुत आराम से मिल जाएँगे। तो दोस्तों पहले नंबर पे हम देंतस को रखेंगे। दोस्तों ये सर्दियों का बहुत खूबसूरत plant है जो नर्सरी पे आपको बीस रुपये प्राइस में मिल जाएगा। हो सकता है कहीं कहीं इसके तीस रुपये भी प्राइस हो, तो ज़्यादातर नर्सरी पे इसे बीस रुपये में मिल जाएगा। तो आने वाली नर्सरियों पे मैं इनकी वीडियो भी लेकर आऊँगा कि किस किस नर्सरी पे ये plant क्या रेट मिलेंगे। तो चलते अपने अगले plant के तरफ। अगला plant दोस्तों हमारा है बरबीना। तो देख सकते हैं ये बरबीना plant है, इसमें कई कलर आते हैं। तो देख सकते हैं इसमें रेड, पर्पल, महरून कई कलर दोस्तों इसमें आपको मिल जाएंगे। इस plant की भी प्राइस बीस रुपये है और कहीं कहीं नर्सरी पे इसकी तीस रुपये भी प्राइस हो सकती है। दोस्तों इसको आठ इंच के गमले में आप लगाएं तो बहुत अच्छे से ये ग्रो plant होता है। तो आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत plant है। चलते हैं अगला plant दोस्तों है Pansy. तो देख सकते हैं इस plant के फ्लावर ऐसे लगते हैं जैसे बहुत सारे प्लांटों पे तितलियां बैठी हैं रंग बिरंगी, उस तरह का ये plant लगता है। इसके पौधे आपको नर्सरी पे बीस रुपये पौधे मिल जाएंगे जो कि छोटे से पॉली बैग में लगे रहते हैं और बीस रुपये आप ला सकते हैं। इसको भी आप छोटे से गमले में लगाएं तो बहुत अच्छे से ग्रोथ करता है। दोस्तों अभी इसको नर्सरी पे जाके आप ले सकते हैं, सर्दियों का सबसे अच्छा plant. नेक्स्ट plant है हमारा साल्विया। तो देख सकते हैं नर्सरी पे ये plant बहुत आपको आराम से मिल जाएगा। सर्दियों का बहुत खूबसूरत plant है। अगर आप एक गमले में तीन चार plant लगाते तो बहुत खूबसूरत लगता है। इसको बारह इंच के गमले में लगा सकते हैं। नर्सरी पे ये plant आपको तीस रुपये प्राइस में मिल जाएगा और कहीं-कहीं इसका रेट चालीस रुपये भी है। तो आप देख सकते हैं अगर आप जब भी इसका plant लें तो छोटे हाइट का लें और उसमें फ्लावरिंग हो रही हो। तो चलते अपने नेक्स्ट plant की तरफ। सर्दियों की बात आए तो हम डहेलिया को कैसे भूल सकते हैं। दोस्तों ये कई कलरों में आता है, कई शेड भी इसके आते हैं। बहुत खूबसूरत फ्लावर इसका होता है, काफ़ी बड़े साइज का। तो ये plant आपको नर्सरी पे तीस से चालीस रुपए में बहुत आराम से मिल जाएगा और इसको कोई बड़े गमले की भी ज़रूरत नहीं होती। आप इसे दस इंच के गमले में लगा सकते हैं जिसमें ये मार्च तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर सकता है आपका plant. इसमें समय समय पे आपको डीएपी के कुछ दाने, बॉन मील और आपको इसमें गोबर खाद या बर्मी कंपोस्ट आप डाल सकते हैं। तो ये plant आपका बहुत अच्छे से चलेगा।
फ्री जाफरी ये ऐसा एक plant है जिसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करनी होती है। बस आप इसकी पौध ला सकते हैं नर्सरी पे, जो पाँच से दस रुपये में आपको मिल जाएगी। और पाँच इंच के गमले में आप लगा सकते हैं, आपके दस इंच का गमला दस इंच में लगा सकते हैं। बहुत अच्छे से चलता है, कोई इसकी ज़्यादा केयर नहीं होती है। बस इसको आपको वाटरिंग, ओवर वाटरिंग नहीं करनी, नहीं तो ये plant हमारा ख़राब हो जाएगा। इसलिए आप इसे जब भी पानी दें जब इसकी मिट्टी पूरी तरह से ड्राई हो जाए, और इसकी मिट्टी ऐसी रखें, बेल ड्रेन रखें ताकि इसमें पानी रुक ना सके और इसकी जड़ें ना ख़राब हों। तो चलते हैं हम अपने अगले plant के तरफ। तो दोस्तों ये है Marigold की दूसरी वैरायटी, तो जिसको हाइब्रिड गेंदा कहते हैं। काफ़ी बड़े साइज का इसका फ्लावर होता है और ये plant आपको नर्सरी में बीस रुपए का मिल जाता है। अगर ये आपको गमले में मिले तो पचास रुपये इसकी प्राइस जा सकती है। ये plant मार्च तक बहुत आराम से चलता है। अगर इस plant को आप अक्टूबर नवंबर में लगाते तो मार्च तक आपका बहुत आराम से plant चलता है। दोस्तों बस इसको ले जाके अपने ट्रांसप्लांट कर दीजिए और आपका plant मार्च तक तैयार है। और काफ़ी हैवी फ्लावरिंग करती है, काफ़ी इसका जो फ्लावर का कलर होता है काफ़ी लाइट होता है, तो इसलिए लोगों को बहुत पसंद आता है। तो आप इस plant को भी सर्दियों में अपने घर पे ले जा सकते हैं। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट plant के तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट plant हमारा जैसे gazania आ गया है, काफ़ी खूबसूरत plant है, कई कलरों में आता है। तो इस plant की एक खासियत होती है कि जैसे ही शाम होती है तो ये इसकी पंखुड़ी बंद हो जाती हैं और सुबह ग्यारह बजे के बाद फिर ऑटोमेटिकली फूल खिलने लगता है। ऐसे ही ये कई दिनों तक हमारा जो फ्लावर होता है वो इसी रूटीन में चलता है। शाम होते ही बंद हो जाना, सुबह ग्यारह बजे के बाद खुलना, यानी कि जब इसे धूप मिलती है तो ये फ्लावर पूरी तरह से खिलता है। तो आप इसकी जो लाइट कलर है वो आप इसको बारह बजे के बाद ही इंजॉय कर सकते हैं। कई कलरों में आता है, कई शेड भी इसके आते हैं। तो ये plant आपको नर्सरी पे बीस रुपए का मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस plant को भी आप आठ इंची के गमले में लगा सकते हैं, बहुत अच्छे से ये plant चलेगा। तो चलते हैं हम अपने नेक्स्ट plant के तरफ। तो ये है दोस्तों मुर्गा कलगी। तो ये दोस्तों plant इसी नाम से आपको नर्सरी पे ज़्यादातर मिल जाएगा। आप इसकी फ़ोटो भी दिखा के ये plant ले सकते हैं। कई कलरों में आता है ये plant. इस plant की कोई ज़्यादा केयर नहीं है। इस plant की पूरी डिटेल वीडियो हमारे चैनल पे पड़ी हुई है, तो आप चेक कर सकते हैं। ये plant नर्सरी पे आपको बीस से पचास रुपये तक मिल जाएगा। अगर आपको हैवी फ्लावरिंग का plant वहाँ मिलता है तो उसकी प्राइस पचास रुपये रहेगी, और अगर ये छोटे साइज़ का plant है तो बीस रुपये आपको मिल जाएगा। इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं करनी होती और ये मार्च तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। एक बार आपके गार्डन में plant आने के बाद कभी ख़त्म नहीं होगा, इसके सीड ऑटोमेटिकली ग्रो होते रहेंगे।
इस plant को लगाने की लोकेशन है जो आप इसको फुल सनलाइट में रखिए। आप इसको ऐसी जगह ना रखें जहाँ छाए हो। फुल सनलाइट में रखेंगे तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा और काफ़ी हैवी फ्लावरिंग होती है इसकी। काफ़ी खूबसूरत फूल लगता है। चलते अपने नेक्स्ट plant की तरफ। तो दोस्तों नेक्स्ट plant हमारा है बोगनविलिया, जो कि कई कलरों में आता है, काफ़ी लाइट कलर होते हैं। तो ये plant आपको नर्सरी पे सौ रुपये गमला मिल जाएगा। अगर इसका पौधा आपको पॉली बैग में मिलता है तो ये plant आपको पचास रुपये बहुत आराम से मिल जाएगा, कई कलरों में मिलता है। तो दोस्तों ये plant भी आप ला के अपने घर में लगा सकते हो, कोई इसकी ज़्यादा केयर नहीं है। नर्सरी पे इस समय बहुत आराम से आपको ये plant मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरी वीडियो आपको कैसे लगी, अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और और आने वाले संडे से आपको नर्सरी की नई नई वीडियो मिलनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि आपको पता हमारे चैनल पे ही नर्सरी की वीडियो ज़्यादा देखने को मिलती है। तो आप मिस ना वीडियो कर सके, इसलिए चैनल को ज़रूर subscribe करें और स्क्रीन पे आ रही वीडियो को भी आप इंजॉय कर सकते हैं। तो आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।